Hello student, welcome to the Saint Thomas High School online classes standard fourth subject Hindi. बच्चों, आज के वीडियो में हम चैप्टर नंबर थर्टीन तेरह चैप्टर का अभ्यास करेंगे और वो है अनुस्वार। अनुस्वार यानी लेटर के ऊपर जो बिंदी आती है ना, बिंदु, उसे कहते हैं अनुस्वार का प्रयोग। तो बच्चों, कौन से वर्ड्स में अनुस्वार का प्रयोग किया जाता है? तो आज ही हम उसका अभ्यास करना है। जो जहाँ भी अनुस्वार होता है ना, उसका आ, उसका प्रोनाउंस होता है न। क्या होता है? न। तो पंख, देखो ये कौन सा चित्र है? फेदर्स। और फेदर्स को क्या कहते हैं Hindi में? पंख। तो प के ऊपर चंद्रमा है, इसे अनुस्वार कहते हैं। सॉरी, चंद्रमा नहीं कहते, चंद्रमा बिंदु ऐसा होता है, इसे कहते हैं अनुस्वार। तो पंख के, प के ऊपर अनुस्वार है, इसलिए इसे कहते हैं पंख। ये हंस का चित्र है और यहाँ पे ह के ऊपर अनुस्वार है, इसे कहते हैं हंस। ये कौन सा चित्र है? बंदर। बंदर यानी मंकी, और बंदर में ब के ऊपर अनुस्वार आता है, इसे कहते हैं बंदर। ये कौन सा चित्र है? पंखा, फैन। तो पंखा में प के ऊपर अनुस्वार आता है, इसे कहते हैं पंखा। ठीक है, तो बच्चों आपको समझ में आया कि कहाँ पे चंद्रमा, सॉरी अनुस्वार आता है? जहाँ पे अनुस्वार की मात्रा यानी डॉट आता है ना, पंख, हंस, बंदर और पंखा। ठीक है, तो अब हम आगे अभ्यास करते हैं। तो पढ़ो और समझो, रीड एंड अंडरस्टैंड। कंगन, कंगन यानी बैंगल। जंग, जंग यानी वार, युद्ध। दंग, दंग यानी शौक। रंग, रंग यानी कलर। अंक, अंक यानी मार्क्स। पंख, पंख यानी फेदर।
शंख, शंख यानी कॉन्च। झंडा, झंडा यानी फ्लैग। अंडा, अंडा यानी एज। घंटा, घंटा यानी बेल। जंगल, जंगल यानी फॉरेस्ट। संतरा, संतरा यानी ऑरेंज। ठीक है, समझ में आया सभी वर्ड्स? देखो यहाँ पे जितने भी वर्ड्स है ना, सभी वर्ड्स में अनुस्वार की मात्रा का अभ्या प्रयोग किया गया है। फिर से रीड करते हैं। कंगन, जंग, दंग, रंग, अंक, पंख, शंख, झंडा, अंडा, घंटा, जंगल और संतरा। ठीक है बच्चों, अब हमें बोलकर लिखो। यहाँ पे नाउ से एंड राइट, बोलना है और लिखना है। तो चलो शुरू करते हैं। चंदन, बच्चों आपको पेंसिल से लिखना है इसके ऊपर, ठीक है। चंदन, तो चंदन यानी वो सैंडल, सैंडल जो आता है ना चंदन, हम भगवान को करते हैं तिलक चंदन का, वो चंदन। तो यहाँ पे च के ऊपर अनुस्वार लगाया है, अनुस्वार का प्रयोग हुआ है, चंदन। फिर बाद में संग, तो यहाँ पे स के ऊपर अनुस्वार लगाया है, संग। પછી उसके बाद आता है मंगल, मंगल यानी अच्छा। मंगल एक वार का डेज, ट्यूसडे का नाम भी मंगल है, लेकिन मंगल का म, मतलब क्या होता है? अच्छा होना। ठीक है, किसी के लिए कुछ नया खुशी का समाचार हो, कैसा हो, उसे कहते हैं मंगल। मंगल यानी शुभ कार्य, अच्छा कार्य। तो यह मंगल में म, म के ऊपर अनुस्वार लगाया है। और लास्ट वन वर्ड है नंदन। नंदन, नंदन यानी आ, किसी के पुत्र, पुत्र होना उसे नंदन कहते हैं, पुत्र यानी नंद, नंदन। ठीक है, तो चंदन, संग, मंगल, नंदन। ठीक है, तो बच्चों आज हमने इस अनुस्वार की मात्रा का अभ्यास किया है और आज के लिए होमवर्क में है कि आपको ये पूरा पेज में जितने भी वर्ड्स है वो सभी वर्ड्स आपको अपनी नोटबुक में लिखने हैं। ठीक है बच्चों, तो बस आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। Bye bye.